Hello students, welcome to chemical science. और आज बच्चों हम बीएससी फाइनल ईयर का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का सिंथेटिक डाइज चैप्टर को डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो इसके छोटा चैप्टर है, काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। छोटा है तो क्या है कि आपको पढ़ना कम होता है और क्वेश्चंस आने की प्रोबेबिलिटी यहाँ से बहुत ज़्यादा है, और इवन मैं कह सकता हूँ कि हंड्रेड परसेंट यहाँ से क्वेश्चन आता ही आता है, हर साल आता है, ठीक है। चलिए, तो आपको ज़्यादा नहीं पढ़ना इसमें, कुछ फाइव टू सिक्स टाइप की डाइज हैं आपके उसमें, ठीक है, उनकी प्रिपरेशन वगैरह देखनी है, बाकी उसमें कुछ क्लासिफिकेशन, ठीक है, और कुछ उसकी कलर इम्पार्टिंग की कुछ थ्योरीज हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। टॉपिक नेम बच्चों हमारा सिंथेटिक डाई, ठीक है। तो देखिए introduction, a dye may be defined as natural or synthetic colored substances which when applied to the fabrics imparts a permanent color and the color is not removed by washing with water, soap and exposure to light या we can say sunlight, ठीक है। समझ में आया? देखिए कैसे बात करते हैं। A dye may be defined as natural और सिंथेटिक कलर सबस्टांसेस, ठीक है। नेचुरल ज़्यादातर नेचुरल होती हैं, पहले होती थी, बट आजकल क्या है कि अब नेचुरल कम हो गई है, सिंथेटिक डाइज का यूज़ ज़्यादा हो गया है, ठीक है। तो नेचुरल और सिंथेटिक दोनों टाइप की हो सकती है। कलर सबस्टांसेस होते हैं, जब आप उसे किसी वो कलर सबस्टांसेस को किसी फैब्रिक, फैब्रिक you know कोई भी मटेरियल में उसको लगाते हो ना, अप्लाई करते हो, तो ये इम्पार्ट अ परमानेंट कलर, ये बात याद रखना, परमानेंट कलर, ठीक है। ऐसा नहीं कि आया और चला गया, ठीक है। वो परमानेंटली डाई क्या होती है, उससे फिक्स हो जाती है, एक परमानेंट कलर अपेयर हो जाता है, इम्पार्ट हो जाता है, and the colour is not removed by washing with water, soap and exposure to light, ठीक है। वो जो डाई का कलर है, ऐसा नहीं कि वो आपने उसको डाई किया और फिर आपने उसको धो लिया, वॉश कर लिया, ठीक है, साबुन से या फिर किसी सिंथेटिक डिटर्जेंट से, और या फिर आपने उसको सनलाइट में छोड़ दिया, तो ऐसा नहीं कि वो क्या होगा, उसका कलर फेड हो जाए, ठीक है। वो ऑलवेज वैसे की वैसी रहेगी, ठीक है। जैसे आपके क्लोथ्स हैं, अब आपके क्लोथ्स में डाई होती है, ठीक है, जो भी आपने क्लोथ्स पहने हैं जिस जिस भी कलर के, तो वो कलर उसमें एक्चुअली में डाई का कलर है। तो आप ऐसा है कि आप अपने क्लोथ्स को वॉश करते हो डिटर्जेंट की हेल्प से, ठीक है, या किसी सोप की हेल्प से, तो क्या वो क्या डाई निकल जाती है? नहीं निकलती, ठीक है। तो ऐसे सबस्टांस, अच्छा देखिए यहाँ लिखा है ना, all coloured substance are not necessarily dye, ठीक है। जितने आपको कलर सबस्टांस दिखाई पड़ रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि ये सब डाई है, ठीक है। जैसे example, picric acid is yellow in colour but does not fix to clothes, leather, paper, hair and plastic material etcetera, ठीक है। पिक्रिक एसिड येलो कलर का केमिकल कंपाउंड है but does not fix to clothes, ठीक है, और लेदर, पेपर किसी के साथ और फिक्स नहीं होता। फिक्स मतलब परमानेंटली अटैच नहीं होता, वो कलर है जस्ट, ठीक है। आया, आपने उसको यूज़ किया, कलर आपने हाथ धोए या जो भी करा, तो क्या हो जाएगा, वहाँ से रिमूव हो जाएगा, ठीक है। वो डाई कैटेगरी में नहीं आएगा बच्चों, वो डाई नहीं है आपकी, ठीक है। डाई अगर होता तो परमानेंटली फिक्स हो जाता, जैसे आपके क्लोथ्स में हो गया है, क्लियर, या और भी किसी चीज़ में।
चलिए, तो ये कैसे पता चलेगा कौन डाई है कौन नहीं, तो इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है बच्चों, ये आपके क्वेश्चन पेपर में भी आता है कि क्राइटेरिया ऑफ डाई क्या होता है या conditions for a substance to act as a dye. तो आपको बताना पड़ेगा कि डाई और नॉर्मल कलर कलर्ड कंपाउंड में क्या डिफरेंस होता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट पार्ट है। देखिए, condition for a substance to act as a dye, first point, it must have a suitable colour, ठीक है, पर्टिकुलर कलर होना चाहिए उसके पास। It must be capable of fixing itself to the material to be dyed, ठीक है, जिस भी मटेरियल में आप उसको डाई कर रहे हो, जिस मटेरियल को डाई कर रहे हो, तो उस कंपाउंड में क्या होना चाहिए, उस कंपाउंड के अंदर एक कैपेबल होना चाहिए वो उसके साथ परमानेंटली फिक्स हो जाने के लिए, ठीक है, उससे केमिकली बॉन्ड के थ्रू चिपक जाना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने लगाया फिर थोड़ी देर में वो निकल गया, ठीक है, वो डाई नहीं हुई बच्चों। डाई की इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी कैरेक्टरिस्टिक्स ये होती हैं कि वो परमानेंटली अटैच हो जाए, ठीक है, समझ में आया ना। It must be capable of fixing itself to the material to be dyed, ठीक है, जिस मटेरियल में आप डाई करोगे उसके साथ परमानेंटली फिक्स होने के लिए कैपेबल होना चाहिए। Next point, it must have fastness property, ठीक है, मतलब इसमें चिपकने की प्रॉपर्टीज होनी चाहिए, ठीक है, हमेशा के लिए उसके साथ क्या होना चाहिए, फास्टनेस, मतलब उससे परमानेंटली अटैच होना चाहिए। Yes, then next point, fourth point आता है इसका resistance to the action of water, soap, detergents, water, soap, detergents, dilute acids and alkali and various organic solvent used in dry cleaning etcetera. क्या? Resistance to the action of water, soap, detergent, dilute acids and alkali and various organic solvent used in dry cleaning etcetera, ठीक है, वो डाई जो है इन सबसे क्या होनी चाहिए, रेसिस्टेंट होनी चाहिए, मतलब डाई में इन सभी चीज़ों का, इन सारी मेथड्स का कोई प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए, ठीक है। आप उसे वाटर से वॉश कर लीजिए, सोप कर लीजिए, डिटर्जेंट्स लगा लीजिए, चाहे आप उसे डाइल्यूट एसिड और एल्कली से आप उसको ट्रीट कर लीजिए, ठीक है। Various organic solvent used in dry cleaning, ठीक है, यही वो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट है जो ड्राई क्लीनिंग में यूज़ होते हैं। तो उन इन सारे सॉल्वेंट्स का, इन सारे केमिकल्स का आपकी डाई में कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, ठीक है, वो हमेशा जैसी है वैसी की वैसी परमानेंटली सिस्टम से अटैच रहनी चाहिए। Next point, it must be fast to sunlight, heat and normal atmospheric conditions, ठीक है, it must be fast to sunlight, heat and normally atmospheric condition, ठीक है, नॉर्मल एटमॉस्फेरिक कंडीशन और सनलाइट, हीट, इनका कोई इफेक्ट उसमें नहीं पड़ना चाहिए, उसके प्रेजेंस में भी क्या रहनी चाहिए, अपने सिस्टम से ऐसे परमानेंटली अटैच रहनी चाहिए। तो ये आपकी conditions for a substance to act as a dye, ये क्वेश्चन बच्चों पहले भी आपके एग्जाम में, बीएससी एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। तो ये इसका इंट्रोडक्शन था और ये इसका पहला एक क्वेश्चन जो काफ़ी इंपॉर्टेंट था, एग्जाम में आता है। तो बच्चों नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग हम लोग क्लासिफिकेशन ऑफ डाई डिस्कस करेंगे, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी आपसे प्रीवियस ईयर में कभी पूछा गया है, ठीक है। तो मैं कुछ टाइम बाद पहले थोड़ा सा देख लेते हैं, अपना सिलेबस कर लेते हैं, देन उसके बाद हम जो है कुछ कुछ प्रीवियस ईयर के एग्जाम पेपर डिस्कस कर देंगे, ठीक है, जितने मुझसे अवेलेबल हो सकेंगे उन, उनके कुछ सोल्यूशंस डाल देंगे ताकि आप अपने एग्जाम्स को प्रॉपर वे में कर सकें, ठीक है, अच्छे रिजल्ट ला सकें। तो चलिए मिलते हैं अब इसके नेक्स्ट लेक्चर में क्लासिफिकेशन के साथ।